अब ये बैड पर लेटी वी है थोड़ी थोड़ी देर में यह सीरीटी से तरखती हैं इसके हाथ प्रेर देख रहे हैं आप कैसे चल रहे हैं क्यूंकि अब इससे यही लग रहा है कि उसका पने मोबाइल है अगर अगर इसके आख में मोबाइल होगा Call of Duty और इसके बहुत सारे गेम्स हैं इंडिया में भारत में बब्जी और फिरिपायर बैन हो गया है लेकिन फिर भी उसको एक नया वर्जन आ गया है जो ठीक उसी की तरह है उसको लोग यूज कर रहे हैं खेल रहे हैं गेमिंग एक प्रोफेशनल प्रोफेशन है जो कि पूर मस्ती मजाक ही नहीं है लोग इसके एडिक्ट हो रहे हैं और उसका दुष्परिणाम भी हमें देखने को मिल रहा है कुछ न्यूज है जो आद मैं आपके बीच में लेकर आया हूँ कुछ ऐसी घटनाएं हमारे देश में होई है एक छोटा सा बच्चा जिसके उमर पे ज्यादा नहीं है स्कूल जाने वाला उसने अपनी मां से जित करी कि उसे मोबाइल दिया जाए उसके मां जो की घरों में काम करने वाली है लोगों की बरतन मांचती पोचा लगाती आती ऐसे करके वह पैसा कमा के लाती और उसी कमाए हुए पैसे में से उसने अपने बेटी को मोबाइल दिलाया वह भी इस लिए कि वह बेटा पढ़कर ओनलाइन क्लास लेकर घर में रहेकर वह उस मोबाइल का सही उपयोग करके पढ़ाई करे लेकिन आप उनमें जानते है जिसके पास भी मोबाइल है हर कोई उसका सही उपयोग नहीं कर रहा है और इस बसे ने भी वैसा ही किया गेमिंग खेलता रहा माब आपको बता नहीं देरे देरे इतनी लट लग गई कि वह इस हद तक बिमार हो गया जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं इस हद तक बि इस बचला इसोड़ को इस स्क्रीन इस लटका है यह पूरी रिपी से पागल हो चुका है और यह मोबाइल के ना इस का मोबाइल चल रहा है ना कुछ किसा सत्त एक और एक वीडियो आपको दिखांगा मैं ये तो है एक Demoesis जो यह लोगों को दिखा रहे तकि लोगों से सीखें पर यह हो रहा है यह बिलकुल सच है स्कृ wrapper आप इस वीडियो को देखिए यह श्ती हालत हुगी है बस से करे जा रहा है जो भी इंसान गेम खे resolutions के खराब हो जाती है देखिए प्तिए स्क्रीन पर इस बच्छे कि आखे कैसी हो गई है बिल्कुल ऐसी आखे हो गई है आपको ये वीडियो देखकर है हासी आने वाली है लेकिन मेरे प्रियों यह बहुत कम दिए इससे बचने अब ही हम सिखाएंगे एक और छोटी सी बच्ची है इसका ब्रेंड डेमेज हो गया है पूरी रितिस से मोबाइल के इतने जादा लस हो गई है अगर आप भी अपने बच्चों को जादा मोबाइल दे इस बात को आप सोच लीजी दीजे लेकिन उतना दीजे जिससे वह सीखे समझे और आगे बढ़े ना की बिगड़ जाए अगर देते हैं तो नजर रखिए देखते रहे और शुरक्षा को भी देखिए इस बच्ची को देखिए छोटी सी बच्ची अभी इसने कुछ भी द लगता है लोग बहुत टाइम पास के लिए इसको यूज करते हैं लेकिन ये टाइम पास आपकी जान भी ले सकता है साथी साथ में एक और ये बच्चा है इस बच्चे को देखिए अब इससे यही लग रहा है कि उसके हाद में मोबाईल होगा तो सोची इसकी जिंदगी कि में आने लगता है इरिटेशन उनके अंदर आने लगती है उनका जीवन से निरिंद्रन जो है वो खोने लगता है खाना पीना खुमना भार लोगों के साथ मिलना इस लेंग्वेज में कहते है शोसल एंग्जाइटी मानसिक संतूलन भी विगड़ जाता है उनकी आंके खरा चाहेंगे एक साथ रोटेट हो सकती है लेकिन एक अग अल gobine हो ज़एक यह थोड़ा सा अजीव लगने वाली बात है और यह भी सच दोस्तों और परिवार से दूर्या बंझाती होंगे बैड पर पड़े होंगे और पागल वाली इस्तिती में आ जाएंगे तो कैसे जाएंगे आप लिए सामाजी गती वीडियो से दूर हो जाएंगे कुछ भी काम करना है मना कर देंगे साफ क्यों क्योंकि उनके पास टाइम निया टाइम कहां पर वीजी हो रहा है टाइम तो हेड़फोन वो यूज़ कर रहे है न उसकी वज़े से जो सर इतना दब शुका है और यह सिर्फ एक दो इंसान नहीं है माल लिज़े किसी के साथ कोई बच्पन से पैदा ही असा होगा लेकिन यह दो तिन तिन लोग जो देख रहे है आप स्क्रीन पर यह जूट नहीं ह तो मानो बहुत दूरी हो जाएगी बहुत कम सोते हैं इसे लोग बात यह है कि अगर मालो अब हैबिट में अगर पढ़ गए तो क्या करें उसका सोलीशन में मैंने आपको बता दिया फिजिकल एक्टिवीटी कराई घर से बाहर लेकि जाए रात को मोबाइल बैडरूम में म भी आपको सुनाओंगा प्लीज डाउलोड कीजे विजनरी रेडियो का नया अप्लिकेशन जिसमें आप बहुत सारे प्रोग्राम सुन सकते हैं चोईस घंटे और साथ दिन आप रेडियो को सुन सकते हैं हिंदी बाइबल के दो दो अध्याय आपको दिन में तीन बार सुन मैं रहता हूं साती CT सात् tyre में इबनिंग शो में भी आपके साथ रहते हैं और भी ऊससारे प्रोग्राम सब्सें आप देंहें इसमें हुआ क्या महीं हुआ एक बेटा जिसने पनी मां को मार दिया और दो दिन तक उसको अपनी ही घर में रखा किंगे मां गाना को लगती दि कि उसका freedom छिन रहा है लेकिन उस बच्चे ने क्या कि घर में एक license वाली गन पड़ी थी फादर के उस गन को निकाल कर उसकी जो मात ही उसके सर पर गोली मार देते हैं मारने के बाद में रूम में रखा उसके बाद में अपने friends और बच्चों को मिला कर वहां पर पाटी भी कर है और जब दो दिन बाद में smell आने लगी डेट बोडी में से वद्बू आने लगी तो उस वद्बू को चुपाने के लिए रूम फ्रेशनर लगा रहे हैं तो सोची कितनी ज्यादा गंबीर बात है गेमिंग कहां तक लेकर जा रही है इसी जो को सीमा हैदर के बारे में तो बहुत सारी चीज़े हैं में भी चीज़े फ़णी लगेगी और कई चीज़े घातक भी है आपको बताने के लिए इसलिए क्योंकि आप परमिश्वर के लोग है प्रभू ने आपको एक खास उदेशे के लिए चुना है और उस उदेशे को आपको पूरा करना होगा आपके जीवन को सुधारने के लिए प्रभू आप सभी को बहुत आशिश करें यह वीडियो देखने के लिए सुनने के लिए गौड ब्लेस यो प्रेइज द लौड